नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
मान लीजिए आपको यहाँ पर एक कथन दिया गया है पी एन और आपसे पूछा जाए कि बताइए ये कथन सत्य है या नहीं है। यानी कि यहाँ पर जो बायां पक्ष है, क्या वो दिए गए दाएँ पक्ष के बराबर है? तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? सबसे पहले आप इसे एक टर्म के लिए, यानी किसी एक पद के लिए देखेंगे, यानी कि आप कहेंगे यदि n बराबर एक के लिए, n बराबर एक के लिए आप देखेंगे कि दिया गया कथन जो Pn है वो सत्य है या नहीं है। तो आप उसमें क्या करेंगे, देखिए आप n की जगह रखेंगे वन। N की जगह वन रखने का मतलब है कि आपने यहाँ पर एक ही टर्म की बात की है, यानी एक ही पद की बात की है। यदि हम एक ही पद की बात कर रहे हों तो बाएँ पक्ष में सिर्फ़ यही पद आ जाएगा, क्योंकि हमें एक ही पद लेना है। यदि आप दोनों पद लेते तो दो पद हो जाते, परंतु हमें कितने पद लेने हैं? एक पद लेना है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? एक आ जाएगा। ठीक है, तो ये आ गया बायां पक्ष। अब यदि मैं यहाँ पर दाएँ पक्ष में n की जगह एक रखूँ तो देखिए मुझे क्या मिलेगा, ये आ जाएगा वन, यहाँ पर one plus two upon two, ये क्या आ जाएगा वन मल्टीप्लाइड बाय थ्री, यानी कि थ्री बाई टू। अब यहाँ पर दाएँ पक्ष में आ गया थ्री बाई टू और बाएँ पक्ष में था वन। तो आपने यहाँ पर देखा कि n बराबर एक के लिए दिया गया कथन सत्य नहीं है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे कि P1 सत्य नहीं है। इसका मतलब यही हो गया कि जब पहली ही टाइल नहीं गिरी तो हम दूसरे टाइल के लिए तो अब चेक ही नहीं करेंगे, है ना? पहली टाइल ही नहीं गिरी, यानी कि यहाँ पर आप सीधे दे देंगे कि अतः दिया गया कथन Pn असत्य है।
क्या इतनी बात समझ में आई? यदि n बराबर एक के लिए जो P1 था, यदि ये सत्य होता तभी हम क्या करते, हम इसे kth टर्म यानी केवी पद के लिए मानते कि ये सत्य है और फिर k प्लस वन के लिए इसे सत्य सिद्ध करते। परंतु आपने देखा कि यहाँ पर जो वन रखने पर ही बायां तथा दायां पक्ष अलग अलग आए, तो आप सीधे ही कह देंगे कि Pn जो है वो असत्य है, यानी कि यहाँ पर जो ये बायां पक्ष है ये दाएँ पक्ष के बराबर नहीं होता है। अब मान लीजिए इस बार हमें जो कथन दिया गया है वो ये है, ठीक है, पिछली बार यहाँ पर टू था, इस बार यहाँ पर वन है, और हमें कहा जाए कि बताइए क्या ये दिया गया कथन सत्य है, यानी कि हमें देखना है कि यहाँ पर जो बायां पक्ष है क्या वो दाएँ पक्ष के बराबर है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहला टर्म यानी कि पहली पद के लिए चेक करेंगे कि सत्य है या नहीं। तो यहाँ पर n बराबर हम रखेंगे वन, है ना, तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, Pn की जगह हो जाएगा P1, और P1 का बायां पक्ष क्या हो जाएगा, एक टर्म, यानी कि कोई एक टर्म तो वन हो जाएगी, ठीक है, और दाएँ पक्ष में क्या आ जाएगा, n की जगह आप रखेंगे वन, तो आपको मिल जाएगा one, one plus one by two, है ना, और ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा टू बाई टू जो कि वन हो जाएगा। तो आपने यहाँ पर देखा कि जो बायां पक्ष है वो दाएँ पक्ष के समान आ गया है। तो आप यहाँ पर क्या कहेंगे, इसका तात्पर्य है कि जो P1 है वो सत्य है, ठीक है, यानी कि जब हम n को एक रख रहे हैं यानी एक टर्म के लिए, तो दिया गया कथन सत्य है। अब हम क्या करते हैं, अब हम ऐसा मानेंगे कि n बराबर k के लिए, यानी कि जो पहली k टर्म्स हैं, ठीक है, उन सभी के लिए दिया गया कथन सत्य है। तो आप यहाँ पर लिखेंगे, और ध्यान रहे k हमेशा प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से होगा, क्योंकि हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, पदों की संख्या देख रहे हैं, और वो हमेशा ही प्राकृत संख्या होंगी, यानी कि एक पद, दो पद, तीन पद, चार पद, है ना, कितने जो भी पदों की संख्या होगी वो हमेशा ही प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से होगी। हमने यहाँ पर माना कि n बराबर k के लिए जहाँ पर k प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से है, Pn सत्य है, अर्थात इसका तात्पर्य हुआ कि जो pk है, pk क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर पहली n टर्म्स थी तो n तक गया, अब हमें पहली k टर्म्स देखनी है तो ये कहाँ तक जाएगा, k तक। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, जहाँ पर भी n है, क्योंकि हमने n को रखा है k, तो आप इसे k रखेंगे तो ये आ जाएगा k plus one by two. इसे आप कह दीजिए समीकरण संख्या एक, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए।
अब हम n बराबर k प्लस वन के लिए, ठीक है, दिए गए कथन को यहाँ पर हम लिखेंगे के लिए जो दिया गया कथन अर्थात Pn है, इसे हम सत्य सिद्ध करेंगे। यानी कि यहाँ पर आप लिखेंगे अर्थात क्या सिद्ध करेंगे वो भी हमें यहाँ पर लिख लेना है। तो यहाँ पर आएगा P और n की जगह आ जाएगा k प्लस वन, ठीक है, और क्या आएगा, तो पहली हमें पहली k प्लस वन टर्म यानी कि k प्लस वन वी जितने भी पद हैं उन सभी का योग देखना है। तो यहाँ पर आएगा वन प्लस टू और यहाँ पर दाएँ पक्ष में क्या आ जाएगा, तो जहाँ पर भी आपको n दिख रहा है Pn में, यहाँ पर आपको n की जगह रखना है k प्लस वन। तो यहाँ पर दाएँ पक्ष में ये आ जाएगा, देखिए यहाँ पर Pn में दाएँ पक्ष में जो भी था, ठीक है, n की जगह हमने रख दिया k प्लस वन, तो हमें ये मिल जाएगा। अब हमें इसे सत्य सिद्ध करना है, यानी कि हमें दिखाना है कि जो ये बायां पक्ष है ये भी दाएँ पक्ष के बराबर ही आएगा। तो यहाँ पर आप पहले जो बायां पक्ष है उसे कंसिडर कर लीजिए। तो यहाँ पर हमने इसका बायां पक्ष लिख दिया है। अब देखिए, जैसे यहाँ पर तीन से पहले दो आया है, दो से पहले एक आया है, तो ज़ाहिर सी बात है कि k प्लस वन से पहले क्या आना चाहिए, k आना चाहिए, है ना। और पहली k टर्म्स का जो योग है, यानी इन सब का जो सम है वो हमें पता है कितना है। समीकरण एक से आप कह सकते हैं कि ये k into k plus one by two है, है ना। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, समीकरण एक का यूज करेंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा k into k plus one by two और यहाँ पर आएगा प्लस k प्लस वन। कहती बात समझ में आई? अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ये k प्लस वन है ये यहाँ और यहाँ कॉमन है, तो इसे हम जब कॉमन ले लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, k प्लस वन मिल जाएगा, और यहाँ पर क्या बच जाएगा, k बाई टू, और यहाँ पर प्लस वन बच जाएगा। जब आप इसका एलसीएम लेंगे तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा k प्लस वन, यहाँ पर आपने एलसीएम लिया तो ये हो जाएगा k प्लस टू अपॉन क्या आ जाएगा यहाँ पर, टू आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? और ध्यान से देखिए तो यही यहाँ पर जो ये है, हमें यही तो सिद्ध करना था और हम ये सिद्ध कर चुके हैं, है ना। तो यहाँ पर आप अब क्या लिखेंगे, आप यहाँ पर लिखेंगे कि इसका तात्पर्य क्या है, ध्यान से देखिएगा, पी के प्लस वन सत्य है, आगे आप लिखेंगे जब कभी, ठीक है, क्योंकि आपने माना था कि पी के कैसा था, सत्य था, तो जब कभी पी के सत्य है। लास्ट में आपको क्या लिखना होगा, आपको यहाँ पर लिखना होगा कि अतः अतः गणितीय आगमन सिद्धांत से n जो कि प्राकृत संख्याओं के समुच्चय से है, इसके लिए Pn सत्य है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जब n बराबर वन के लिए ये सत्य सिद्ध हुआ, उसी के बाद हम नेक्स्ट टर्म यानी कि n बराबर k वाले स्टेप पर पहुँचे। जबकि यहाँ पर आपने देखा कि ये n बराबर वन के लिए ही सत्य सिद्ध नहीं हुआ तो इसीलिए हम इससे आगे नहीं बढ़े। समझ में आई बात?